Hello and welcome students, hope you all are good. तो चलिए शुरू करते हैं। आज है हमारा DAY 27। तो बात करें आज के 50 इंपॉर्टेंट SENTENCES की। तो चलिए ये रहा मेरी स्क्रीन पर पहला सेंटेंस आपके लिए। पहला सेंटेंस है हमारा, कह रहा है मेरे पास मेरी कार है, मेरे पास मेरी कार है। तो इसे इंग्लिश में हम बोल सकते हैं I have my car, I have my car. बढ़ते हैं नेक्स्ट पे, कह रहा है तुम्हारे पास तुम्हारा पेन है, तुम्हारे पास तुम्हारा पेन है। तो हम बोल सकते हैं इसको you have your pen, you have your pen. बढ़ते हैं अगले सेंटेंस पर और देखते हैं, कह रहा है अगला है तुम, तुम किस कक्षा में पढ़ते हो, तुम किस कक्षा में पढ़ते हो। इंग्लिश में हम इसे बोल सकते हैं in which class do you study, in which class do you study. बढ़ते हैं नेक्स्ट वन। अगला है मेरा भाई भोपाल में रहता है, मेरा भाई भोपाल में रहता है। In English we can say my brother live in Bhopal, my brother live in Bhopal. बढ़ते हैं अगले पर। देखिए भाई पांचवा सेंटेंस आपके सामने है, चलिए मेरे साथ बोलिए। आइए, तुम्हारे पास मेरी बुक है, तुम्हारे पास मेरी बुक है। इंग्लिश में इसे कैसे ट्रांसलेट करेंगे, बोलेंगे you have my book, you have my book. चलिए नेक्स्ट है, कह रहा है माता जी खाना बना रही थी, माता जी खाना बना रही थी। तो इसे कैसे बोलेंगे, बोलेंगे mom was cooking food, mom was cooking food. बढ़ते हैं नेक्स्ट सेवन नंबर पे, कह रहा है आपकी, कह रहा है आपकी उम्र कितनी है, आपकी उम्र कितनी है। दो तरीके हैं बोलने के लिए। पहला तरीका तो ये है what is your age, what is your age, ये तो फर्स्ट तरीका है। सेकंड है how old are you, how old are you. बढ़ते हैं नेक्स्ट पर, कह रहा है कल मैं एक बस में यात्रा कर रहा था। चलिए बोलिए मेरे साथ, कल मैं एक बस में यात्रा कर रहा था। In English we can say yesterday, yesterday I was travelling, yesterday I was travelling in a bus. क्या बोल सकते हैं भाई, yesterday I was travelling in a bus. बढ़ते हैं अगले पर, चलिए नेक्स्ट की बात कर दें तो नेक्स्ट में हमें कह रहा है, <clears throat> क्या तुमने ऐसी चीज का अनुभव किया है? क्या तुमने ऐसी चीज का अनुभव किया है? तो क्या बोलेंगे? Have you experienced such things, have you experience such things. Next है, फ्लाइट का किराया ट्रेन के किराए के बराबर है। फ्लाइट का किराया ट्रेन के किराए के बराबर है, तो हम बोल सकते हैं flight fare will equal to train fare, या फेयर भी बोलो, बहुत लोग बोलते हैं, कुछ लोग आ, फार बोलते हैं, कुछ लोग फेयर बोलते हैं। तो आप जनरली होता फेयर है, बट लोग फार का भी इस्तेमाल करते हैं, तो आप कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। बढ़ते हैं अगले पर। कह रहा है इसका चेहरा बालों से क्यों ढका हुआ है? इसका चेहरा बालों से क्यों ढका हुआ है? In English we can say why is its face covered with hair, why is its face covered with hair. Okay, चलिए अगला बोलिए मेरे साथ भाई। नेक्स्ट क्या है? मैं चाय पसंद करता हूं। बोलिए, मैं चाय पसंद करता हूं जबकि वह कॉफी पसंद करती है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे वह की जगह लगा, समझ जाओ क्या बोल रहा हूं मैं, ठीक है, जिसको जो समझना समझ लो, ठीक है। मैं चाय पसंद करता हूं जबकि वह कॉफी पसंद करती है, ठीक है। चलिए तो जरा बनाते हैं इसको, कैसे बनाएंगे देखिए। कह रहा है I prefer tea, I prefer tea whereas, whereas या फिर वाइल, दो में से एक, या तो ये या फिर ये, दो में से कोई एक। I prefer tea whereas she prefer coffee. Second बोल सकते हैं I prefer tea while, while she prefer coffee, ठीक है। बताया आपको पीछे भी कितनी बार स्लैश के बारे में, दोनों में से कोई एक बोलना होता है, या तो वेयर एज बोलेंगे या फिर वाइल बोलेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कोलकाता मुंबई की तुलना में ज्यादा बड़ा है। कोलकाता मुंबई की तुलना में ज्यादा बड़ा है। Kolkata is quite bigger, Kolkata is quite bigger than Mumbai. भाई बोलिए, बोलने से ना आपका फोकस बना रहता है और आपकी प्रैक्टिस भी होती है। Kolkata is quite bigger than Mumbai. चलिए अगली बात करते हैं। कह रहा है मैं तुम्हें तस्वीर के बारे में बता रहा था, मैं तुम्हें तस्वीर के बारे में बता रहा था। I was telling you about the painting, I was telling you about the painting, ठीक है, क्लियर। बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। अचानक उसे एक चुटकुला याद आ गया, अचानक उसे एक चुटकुला याद आ गया, तो क्या बोलेंगे? Suddenly he remembered a joke, suddenly he remembered a joke. Next है वह तुम्हारी सहायता कर सकता था, वह तुम्हारी सहायता कर सकता था।
English we can say he could help you, he could help you. बढ़ते हैं अगले पर। अगला है, क्या मैं कल आपसे मिल सकता हूं? क्या मैं कल आपसे मिल सकता हूं? तो क्या बोलेंगे? Could I meet you tomorrow, could I meet you tomorrow. Next की बात करें तो कह रहा है वह क्रिकेट खेल रहा है, वह क्रिकेट खेल रहा है। बोल सकते हैं he is playing cricket, he is playing cricket. बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। अगला है वह कल इंदौर जा रही है, वह कल इंदौर जा रही है। तो क्या बोल सकते हैं इसको? इसको बोल सकते हैं she is going to Indore tomorrow, she is going to Indore tomorrow. बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। कह रहा है हमेशा समझदारी से व्यवहार करो, हमेशा समझदारी से व्यवहार करो। तो क्या बोलेंगे? Always act wisely, always act wisely. बढ़ते नेक्स्ट पर। अगला है वह अपने पिताजी की मदद कर रहा है, वह अपने पिताजी की मदद कर रहा है। इंग्लिश में इसे बनाएंगे he is helping his father, he is helping his father. Okay, अगला है क्या हम इनाम प्राप्त कर रहे हैं, क्या हम इनाम प्राप्त कर रहे हैं। तो इसे इंग्लिश में बोलेंगे were we getting prizes, were we getting prizes. अगले की बात करते हैं, आज, आज कौन सा दिन है, आज कौन सा दिन है। तो भाई क्या बोलेंगे? What is the day today, what is the day today. बात करते हैं नेक्स्ट की, मेरे साथ मजाक कर रहे हो क्या, मेरे साथ मजाक कर रहे हो क्या। तो कैसे बोलेंगे भाई? आइए बनाते हैं इंग्लिश में, are you kidding me, are you kidding me. चलिए अगले बढ़ते हैं। नेक्स्ट है बहाने मत बनाओ, बहाने मत बनाओ। In English we can say don't make excuse, don't make excuse. ठीक है, नेक्स्ट है मुझे मत सताओ, मुझे मत सताओ। तो देखते हैं कैसे बनाएंगे इंग्लिश में। चलिए, don't annoy me, don't annoy me. ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। अगला है मुझे गुस्सा मत दिलाओ, मुझे गुस्सा मत दिलाओ। तो उसको बनाएंगे इंग्लिश में don't take me angry, don't take me angry. ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट की। कह रहा है गुस्सा मत हो, गुस्सा मत हो। तो क्या बोलेंगे? तो भाई क्या बोलेंगे? डोंट बी अनॉयड, या बोल सकते हैं डोंट बी एंग्री। ठीक है, डोंट बी अनॉयड या फिर डोंट बी एंग्री। ठीक है, स्लैश लगा हुआ है तो या तो ये या फिर ये। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अगला है, मुझे परेशान मत करो, मुझे परेशान मत करो। तो क्या बनेगा? देखो भाई, तीन चार तरीके हैं बोलने के, वन बाय वन देखते हैं। पहला है डोंट बॉदर मी, पहला तो क्या है? डोंट बॉदर मी। सेकंड है डोंट डिस्टर्ब मी, सेकंड क्या है? डोंट डिस्टर्ब मी। और थर्ड क्या है? डोंट टीज मी, क्या है भाई? डोंट टीज मी। और फोर्थ है, फोर्थ क्या है भाई? डोंट ट्रबल मी। इन चारों में से कुछ भी बोल सकते हो आप, किसका? मुझे परेशान मत करो को, ठीक है। चलिए अगला है, मुझसे बहस मत करो, मुझसे बहस मत करो। तो क्या बोलेंगे इसे? Don't argue with me, don't argue with me. चलिए आगे की बात करते हैं। कह रहा है अपने हाथ अच्छे से साफ करो, अपने हाथ अच्छे से साफ करो। तो wash your hand properly, wash your hand properly. यहां पर हैंड्स लगा हुआ क्योंकि भाई हाथ क्या है, दो होते हैं और ये प्लूरल फॉर्म में है, ओके। अगला है अपना चेहरा अच्छे से साफ कर लो, अपना चेहरा अच्छे से साफ कर लो, wash your face properly, wash your face properly. बढ़ते हैं अगले पर, किताब को अच्छे से पकड़ो, किताब को अच्छे से पकड़ो, hold the book properly, hold the book properly. अगला है चुपचाप बैठे रहो, हिलो मत, चुपचाप बैठे रहो, हिलो मत। देखते हैं sit still, sit still don't move, sit still don't move. Next की बात करते हैं। अगला है क्या मैं नहीं जा सकता, क्या मैं नहीं जा सकता, can I not go, can I not go. Next है मैं कहां जा सकता हूं, मैं कहां जा सकता हूं। तो बात करता हूं इसकी, where can I go, where can I go. तो क्या बोलेंगे, मैं कहां जा सकता हूं को where can I go. Next बोलते हैं मैं कहां कहां जा सकता हूं, मैं कहां कहां जा सकता हूं। तो इसे बनाएंगे where all can I go, where all can I go. Next है आप किसके साथ बैठ सकते हो, आप किसके साथ बैठ सकते हो। तो चलिए देखते हैं with whom can you sit, with whom can you sit. Moving next one, वो अमेरिका नहीं जा पाया, वो अमेरिका नहीं जा पाया। चलिए वो क्या बोलेंगे इसको और कैसे बोलेंगे? He couldn't go to America, he couldn't go to America. Next है, हमारी टीम कहाँ खेल रही होगी, हमारी टीम कहाँ खेल रही होगी। तो इसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? इसे बोलेंगे where will our team be playing, where will our team be playing. Moving next one, कह रहा है वह, वह अगले रविवार शालिनी से विवाह करेगा, वह अगले रविवार शालिनी से विवाह करेगा। He will be marrying Shalini next Sunday, he will be marrying Shalini next Sunday. चलिए अगला है, बोलिए भाई मेरे साथ, आप लोग बोल नहीं रहे हैं, बोलिए। जरूर, जरूरत में काम आया दोस्त ही सच्चा दोस्त होता है, जरूरत में काम आया दोस्त ही सच्चा दोस्त होता है। तो चलिए बनाते हैं इसको और देखते हैं क्या बोलेंगे इसको इंग्लिश में। A friend in need, a friend in need is a friend indeed, a friend is need is a friend in need, ठीक है, इंडीड। क्लियर? क्या बोलेंगे भाई? A friend in need is a friend indeed. Clear? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट की बात करें, कह रहा है अपने बच्चों को अपना काम करने दो, अपने बच्चों को अपना काम करने दो। चलिए देखते हैं, कह रहा है let your children do their work themselves, let your children do their work themselves. अगला है, रॉबिन ने एक तस्वीर बनाई, रॉबिन ने एक तस्वीर बनाई, तो क्या बोलेंगे? Robin draw a picture, Robin draw a picture. बात करें नेक्स्ट की, आइए तुम्हारा जन्म दिवस मनाएं, आइए तुम्हारा जन्म दिवस मनाएं, तो क्या बोलेंगे? Let us celebrate your birthday, let us celebrate your birthday. Next है, हमने अपने बच्चों को भगवान में विश्वास दिलाया, हमने अपने बच्चों को भगवान में विश्वास दिलाया है, तो क्या बोल सकते हैं? We have made our children believe in God, we have made our children believe in God. बढ़ते हैं नेक्स्ट पर, कह रहा है मैंने ये पुस्तकें उसे नहीं दी, मैंने ये पुस्तकें उसे नहीं दी, तो क्या बोलेंगे? बोलेंगे I didn't give him these books, I didn't give him these books. Next की बात करते हैं, उसने मेरे पत्र का उत्तर नहीं दिया, उसने मेरे पत्र का उत्तर नहीं दिया, तो कैसे बनाएंगे इसको इंग्लिश में देखते हैं जरा। He did not reply to my letter, he did not reply to my letter. बढ़ते हैं नेक्स्ट पर, उन्होंने तारों को भी काट दिया था, उन्होंने तारों को भी काट दिया था। ठीक है भाई, बात करें they had even cut off all wires. ठीक है, they had even cut off all the wires. ठीक है, नेक्स्ट है छह घंटे बाद वे चले गए, छह घंटे बाद वे चले गए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पे कह रहा है they left after six hours, they left after six hours. तो भाई ये थे हमारे 50 इंपॉर्टेंट sentences DAY 27 के। तो चलिए मिलते हैं कल DAY 28 के साथ। Till then take care and bye bye.